आज चारों तरफ मों इतनी महँगाई कर रखी है मोदी जी ने इतनी महँगाई महँगाई है कि नहीं हैं? घर का खर्चा चलना मुश्किल हो रहा है तन्खा बढ़ी नहीं, आंदनी बढ़ी नहीं और खर्चे बढ़ते जा रहे हैं सब्जी महँगी हो गई याटा महंगा हो गया, दूद महंगा हो गया, हर चीज महंगी होती जा रही है, कभी सोचा महंगाई क्यों हो रही है, कभी सोचा महंगाई क्यों हो रही है, अपने आप नहीं हो रही, मोधी जी ने इतना टेक्स लगा दिया, इतना टेक्स लगा दिया, आजादी के बाद इतना टेक्स कभी नहीं लगा था दूद पे टैक्स लगा दिया चार्च पे टैक्स लगा दिया कभी नहीं लगा था दूद पे टैक्स चार्च पे टैक्स कभी नहीं लगा था लस्ती पे टैक्स लगा दिया चाई पे टैक्स लगा दिया कॉफी पे टैक्स लगा दिया तेल पे टैक्स लगा दिया आटे पे टैक्स लगा दिया चावल पे टैक्स लगा दिया हर चीज पे टैक्स लगा दिया और टैक्स भी कोई थोड़ा मोटा नहीं पेट्रोल यहां पे 36 गड़ में क्या भाव है 102 पेट्रोल 102 रुपई लीटर है अब पेट्रोल का भाव 57 रुपए है और 45 रुपए उसके उपर टैक्स है एक लीटर पेट्रोल 57 रुपए का आता है 45 रुपए टैक्स बताओ लूटेंगे क्या अरे यार 57 रुपए का पेट्रोल है चार रुपए टैक्स ले लो पाँच रुपए टैक्स ले लो 45 रुपे टैक्स ऐसे ही दूद पे लगा दिया ऐसे ही सबजियों पे लगा दिया ऐसे ही छाज पे लगा दिया लसी पे लगा दिया चाय पे हर चीज पे टैक्स हर चीज पे टैक्स आपको ये जानके ताज्यों बोगा हम कहते हैं ना अंग्रेज हमारा जब अंग्रेज थे हमारा खून चूसते थे अरे उन अंग्रेजों ने भी कभी दूद पे टैक्स नहीं लगाया था उन अंग्रेजों ने भी कभी लस्सी पे खाने पीने की चीज़ों पे टैक्स नहीं लगाया था पिछले 75 साल में कभी खाने पीने की ची भीजे भी नहीं छोड़ी दोस्तों इतना टेक्स इतना टेक्स इतना इसलिए महंगाई हो रही है महंगाई अपने आप नहीं हो रही है यह दाल महंगी हो रही है खाने पीने की यह सारा पैसा जा कहा रहा है इतना टेक्स इकठा करके मोदी जी कहा ले जा रहे हैं लुटा रहे हैं किसको दे रहे हैं किसको दे रहे हैं